अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज हम Exercise 1.1 स्टार्ट करेंगे। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है। Find the order of following matrices. आपके पास मैट्रिसेस गिवन है, आपने उसका ऑर्डर बताना है। तो सबसे पहला हमारे पास मैट्रिक्स है मैट्रिक्स ए। इसमें कितनी रोज हैं जी? दो रोज हैं और दो ही हमारे पास कॉलम्स हैं। तो इसका ऑर्डर क्या होगा? इसका ऑर्डर होगा टू बाय टू, क्योंकि दो रोज हैं और दो ही कॉलम्स हैं। मैंने पहले भी बताया था ये दो रोज को रिप्रेजेंट करता है और ये कॉलम्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं जी हमारे पास है मैट्रिक्स सी। मैट्रिक्स सी में हमारे पास कितनी रोज और कितने कॉलम्स हैं। मैट्रिक्स सी में हमारे पास एक रो है और दो कॉलम्स हैं। तो इसका ऑर्डर क्या होगा? इसका ऑर्डर होगा one by two, one column, sorry one row and two columns. Okay, similarly next हम बात करते हैं मैट्रिक्स डी की। तो मैट्रिक्स डी में भी हमारे पास, अ, तीन रोज हैं, एक दो और तीन, और एक हमारे पास कॉलम है। तो इसका हमारे पास ऑर्डर क्या आएगा? Three by one. Okay, and matrix F का ऑर्डर आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो इसमें वो कहता है which of the following matrices are equal. हमने बताना है कि कौन से मैट्रिसेस आपस में एक दूसरे के इक्वल हैं। तो इक्वल मैट्रिसेस की डेफिनेशन में हमने दो कंडीशंस रखी थी जो हमने रिमेंबर करनी थी। फर्स्ट, जिन दो मैट्रिसेस को हम देख रहे हैं कि वो इक्वल हैं या नहीं है, सबसे पहले तो हमने उन, उनका ऑर्डर देखना है कि उनका ऑर्डर सेम है या नहीं है। नेक्स्ट हमने क्या चीज़ देखनी है कि उनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज जो हैं क्या वो भी सेम है या फिर नहीं। अगर तो ये दोनों कंडीशंस सेटिस्फाई कर रही होंगी तो वो मैट्रिक्स इक्वल मैट्रिक्स होगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं मैट्रिक्स ए को, क्या ये मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स सी के इक्वल है या फिर नहीं। तो मैट्रिक्स ए में अगर देखें तो हमारे पास जो एंट्री है उसमें, अ, जो नंबर हमें गिवन है वो थ्री है। That means यहाँ पर हमारे पास मैट्रिक्स सी में भी थ्री आना चाहिए। तो अगर आप देखें फाइव माइनस टू तो ये थ्री के इक्वल ही होता है। तो इसका मतलब ऑर्डर हमारा सेम है। जैसे आप देख सकते हैं एक ही रो है और एक ही कॉलम है। फाइव माइनस टू मतलब ये एक ही वैल्यू, एक ही एंट्री है। अ, आप इनको अलग दो एंट्रीज मत समझिएगा, ये एक ही एंट्री है, दरमियान में माइनस साइन इसीलिए दिया गया है। तो एक ही रो है और एक ही कॉलम है। सिमिलरली यहाँ पर भी एक ही रो है और एक ही कॉलम है, तो ऑर्डर तो सेम हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर भी थ्री ही आना चाहिए। तो ए और, अ, सी तो हमारे पास इक्वल आ गए, A and C are equal. अब बात करते हैं मैट्रिक्स जे और मैट्रिक्स एच की, क्या ये दो मैट्रिसेस भी आपस में इक्वल हैं या नहीं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इनका ऑर्डर सेम है या नहीं। तो ऑर्डर में हमारे पास दो रोज हैं और दो ही हमारे पास कॉलम्स हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी हमारे पास दो ही रोज हैं और दो ही कॉलम्स हैं, तो ऑर्डर तो हमारा सेम है। नेक्स्ट हमने देखना होता है कि क्या इनकी करस्पॉन्डिंग एंट्रीज भी सेम है या फिर नहीं है। तो करस्पॉन्डिंग एंट्रीज के लिए हम इनको सबसे पहले ऐड कर लेते हैं। Two plus two equals four, two minus two equals zero, two plus four equals six, two plus zero equals two. तो मैट्रिक्स जे तो हमारे पास इसके इक्वल आ गया। अब हम चेक कर लेते हैं क्या एच भी इसके इक्वल है, 4 0 6 एंड 2। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं यहाँ पर हमारे पास 4 है तो यहाँ पर भी 4 है कि नहीं, सॉरी ये हमारे पास 4 है कि नहीं, ये भी 4 है। यहाँ पर 0 है तो यहाँ पर भी 0 है, यहाँ पर अगर 6 है तो यहाँ पर भी 6 है, यहाँ पर अगर 2 है तो यहाँ पर भी 2 है। दैट मीन्स कि दोनों कंडीशंस जो थी वो सेटिस्फाई हो रही हैं। इसका मतलब ये दोनों मैट्रिसेस भी आपस में इक्वल हैं, J and H are equal matrices. Next question अगर हम देखें तो हमारे पास है find the values of A B C and D which satisfy the matrix equation. तो हमने ए बी और ए बी सी और डी इन चारों की वैल्यूज निकालनी है बेसिकली। तो उसके लिए सबसे पहले हमारे पास ये देखिए, हमारे पास इक्वल्स का साइन दिया गया, दैट मीन्स के, अ, दोनों मैट्रिसेस हैं ये आपस में इक्वल हैं, तो इसमें हमें उन दोनों कंडीशंस को चेक करने की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, A plus C is equal to 0, ये जो एंट्री है ऑब्वियसली फिर ये इसके इक्वल होगी। सिमिलरली जो बाकी एंट्रीज हैं वो भी इक्वल ही होंगी, तो उन्हें भी लिख लेते हैं। ऐसा करते हैं इनको इक्वेशंस का नेम दे देते हैं, इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इक्वेशन 3 एंड इक्वेशन 4। अब चूंकि हमारे पास इक्वेशंस बन चुकी हैं तो हम इनकी वैल्यूज निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम c की वैल्यू निकाल लेते हैं। c minus one is equal to three, c is equal to three plus one. ये माइनस का 1 था, अगर हम इसको इस साइड पर लेके जाएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, इसीलिए 3 प्लस 1, तो ये किसके इक्वल हुआ, c is equal to 4। Similarly अगर हम four d minus six is equal to two D को सॉल्व करें तो four d minus six is equal to two D, अगर हम इसको सॉल्व करें तो फोर डी, ये टू डी यहाँ पे पॉजिटिव का है, अगर हम इस साइड पर लेके आए तो ये नेगेटिव हो जाएगा, minus two D is equal to, ये माइनस का 6 था, अगर हम इसको इस साइड पर लेकर जाएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस 6। तो four d minus two D equals two D and यहाँ पर 6 ही रहेगा, d is equal to six by two. ये मल्टीप्लाई हो रहा था यहाँ से, अगर हम दूसरी साइड पर लेकर जाएंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो 6 divided by two equals 3, d is equal to 3। तो ये हमारे पास c और d की वैल्यूज आ गई हैं। अब, अब अगर इन वैल्यूज को हम इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 में पुट करें तो हमारे पास a और b की वैल्यूज भी आ जाएंगी। तो चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं। इक्वेशन 3 की वैल्यू इक्वेशन 1 में पुट कर लेते हैं, putting values of 3 in 1, या फिर आप 3 की जगह c भी लिख सकते हैं। इक्वेशन 1 क्या थी हमारे पास, a प्लस c की वैल्यू हमारे पास क्या निकली है, 4, तो यहाँ पर हम c की जगह पर 4 पुट कर देंगे, equals 0, a plus 4, a plus 4 equals 0। तो अगर ये जो पॉजिटिव 4 है इसको हम दूसरी साइड पर ले जाए तो ये नेगेटिव हो जाएगा, a is equal to minus four, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। सिमिलरली अगर हमें b की वैल्यू चाहिए तो हम a की वैल्यू को इक्वेशन 2 में पुट करेंगे। तो इक्वेशन 2 क्या थी, a plus two b is equal to minus seven, putting Values of a in equation 2। तो क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस फोर, माइनस फोर, ए, अभी, अभी जो वैल्यू निकली थी ए की, this one, minus four, minus four plus two b equals minus seven. तो अगर हम इनको सोल्व करें, टू बी को यहीं पर रहने देते हैं, माइनस फोर माइनस के अगर हम इस साइड पर लेके जाएंगे, इक्वल टू से दूसरी साइड पर लेके जाएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो minus seven plus four equals minus three, two b equals minus three, b equals minus three by two. ये जो टू मल्टीप्लाई हो रहा था ना यहाँ से, इसको हम दूसरी साइड पर अगर लेके जाएंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा minus three by two. Still अगर कोई कंफ्यूजन आपके माइंड में रह गई है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। I will try my best to reply as soon as possible. तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।